बिहार सरकार के BPSC का परिणाम जारी होता है और पता चलता है कि ललन कुमार अब SDM बन गए हैं, मतलब कि SDM के पद पर उनका चयन हुआ है। और उधर पिता चार महीने से अस्पताल में भर्ती रहते हैं, पिता वेंटिलेटर पर अपनी अंतिम सांसें गिन रहे थे और उधर परिवार में खुशी का माहौल होता है कि बेटा SDM बन गया। और बेटा कहता है कि मेरे पिता का आखिरी सपना था कि वो हमको अधिकारी बनता देख लें। इधर BPSC का परिणाम जारी हुआ, खबर आई कि उनका बेटा SDM के पद पर उनका उसका चयन हो गया है और उधर पिता दुनिया छोड़कर चले गए। और इसके बाद ललन कुमार भारती अपनी पूरी कहानी बताते हैं, कहते हैं कि हम सबसे छोटे लड़के थे, पिताजी ने कहा था कि अधिकारी बनना, अधिकारी बनोगे तो हमको अच्छा लगेगा, लेकिन आज जब हम अधिकारी बने तो उसके कुछ देर के बाद पिताजी दुनिया छोड़कर चले गए। हम आपको कहानी सुनाएंगे जमुई के रहने वाले ललन कुमार भारती की, जो अब SDM बन गए, लेकिन SDM बने और उसके कुछ देर में उनके पिता दुनिया छोड़कर चले गए, तो इस कहानी की खूब चर्चा होने लगी। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप Janta Junction देख रहे हैं। सबसे पहले जमुई का यह जो पूरा का पूरा मामला है वो कहाँ का है, तो जमुई में एक प्रखंड पड़ता है, नाम है बरहट प्रखंड। बरहट प्रखंड में तपोवन नाम का एक गांव पड़ता है, वहीं की पूरी की पूरी कहानी है। अब ललन कुमार अपने पिता के बारे में कहते हैं कि वो जूता चप्पल के कारोबारी थे, फुटवियर के बिजनेसमैन थे। कोलकाता में पहले वो व्यापार करते थे, लेकिन इसके बाद वो कोलकाता छोड़कर बिहार आ गए जमुई में, और यहां पर आकर वो चुनाव लड़े तो वो वार्ड सदस्य बन गए। अब ललन कुमार अपनी कहानी बताते हैं, वह कहते हैं कि मेरे पिता का सपना था कि उनका बेटा एक दिन अधिकारी बने, उनका बेटा एक दिन बिहार सरकार का अधिकारी बनके सरकारी गाड़ी में बैठकर घूमे, उसको बॉडीगार्ड मिले, उसको सुख सुविधा मिले, और अपने पिता के सपने को पूरा करने के लिए हम जी जान से लग गए। ललन कुमार कहते हैं कि चार महीना पहले पिताजी के बारे में पता चला कि उनको फोर्थ स्टेज का कैंसर है और इसके बाद उनको हम लोग अस्पताल लेकर गए। अस्पताल में इलाज शुरू हुआ, पिताजी की तबीयत बिगड़ती चली गई और इसके बाद पिछले कुछ दिनों से पिताजी अस्पताल में वेंटिलेटर पर थे। हम BPSC का परीक्षा दे चुके थे, मतलब कि बिहार लोक सेवा आयोग का परीक्षा हमारा हो चुका था। हमको पता था कि परीक्षा बेहतर हुआ है, हमारा चयन होगा, हम पिता को जाकर बताएंगे कि देखिए आपका बेटा अधिकारी बन गया।
होता भी कुछ ऐसा ही है, जब BPSC सड़सठवीं का परिणाम जारी होता है तो पता चलता है कि ललन कुमार का चयन SDM के पद पर बिहार सरकार में हो चुका है। मतलब कि अब वो बिहार सरकार में SDM बन गए हैं, बिहार सरकार के बड़े अधिकारी बन गए हैं और इधर पिता अस्पताल में वेंटिलेटर पर अपनी अंतिम सांस गिन रहे होते हैं। जब खुशी की खबर आती है तब पिता के पास लोग बताने के लिए जाते हैं, लेकिन पिता की हालत वैसी नहीं होती कि पिता अपने बेटे के अधिकारी बन जाने की खुशी में शामिल हो पाए। उनके पास जाकर यह खबर बताई जाती है, लेकिन पता नहीं कि पिताजी ने खबर को सुना या नहीं सुना। लेकिन इसके कुछ देर के बाद जो ललन कुमार भारती हैं उनके पिताजी दुनिया छोड़कर चले गए। और इसके बाद एक ही परिवार में जब छोटा बेटा अधिकारी बन गया तो खुशी आई, लेकिन पिता का सपना वो बेटा पूरा करता है अधिकारी बनकर, और वो पिता उसी दिन उसी वक्त पर इस दुनिया को छोड़कर चले गए। इस बात का दुख होता है। और जब यह कहानी निकलकर सामने आती है तो इसकी खूब चर्चा होती है, क्योंकि बेटा कहता है कि पिता के सपने को पूरा करने के लिए हम अधिकारी बने। उनका सपना था कि उनका छोटा बेटा कुछ कमाल करे, बिहार सरकार या कोई बड़ा अधिकारी बने किसी भी सरकार में, और हमने वो सपना पूरा किया और हम BPSC के अधिकारी बने हैं तो यह सब कुछ अपने पिता के कारण। फिलहाल जमुई जिले की यह ललन कुमार भारती की कहानी, जो अब SDM बन चुके हैं, उनकी कहानी हमने आप तक पहुंचाई है। आपकी इस पर क्या राय है कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा। वीडियो वहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे के विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।